नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों, आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा जियो कंपनी के एक बैड अपडेट के बारे में। दोस्तों, यदि आप एक जियो पोज प्लस के रिटेलर हैं या आप एक जियो पोज लाइट के रिटेलर हैं तो दोस्तों जान लीजिए अब हर रिटेलर जियो फोन नेक्स्ट को सेल नहीं कर पाएगा। अब वो कौन से रिटेलर होंगे जो जियो फोन नेक्स्ट को सेल कर पाएंगे, तो दोस्तों जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो में बने रहना, वीडियो को अंत तक जरूर देखना और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएं कि आज का ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा है। और यदि आपने अभी तक मुझे Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप भी ज्वाइन हो जाएं मेरी Telegram की फैमिली में भी। तो दोस्तों जान लेते हैं कि वो कौन से रिटेलर हैं जो दिवाली के आसपास में जब जियो फोन नेक्स्ट लॉन्च होगा और कौन से रिटेलर हैं जो जियो फोन को यहां पर जो है सेल कर पाएंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि जियो कंपनी ने एक लेनोवो की टैबलेट लॉन्च की है जिसका मिनिमम प्राइस पंद्रह हजार से लेकर सोलह हजार के बीच में पड़ेगा, उसके साथ जो जो सामान साथ आएगा। तो गाइस यहां पर जो है जो ऐसे रिटेलर होंगे जो उस टैबलेट को खरीदेंगे, दोस्तों उस टैबलेट को खरीदने के बाद जितने रिटेलर भाई उस टैबलेट को खरीदेंगे लेनोवो कंपनी की, तो दोस्तों यहां पर जो है आपको जियो पोज प्लस उसमें लॉगिन करना होगा और उसके माध्यम से आप जियो फोन नेक्स्ट को ऑर्डर कर पाएंगे। और दोस्तों यदि आप ऑर्डर कर पाएंगे तभी आप जियो फोन नेक्स्ट को सेल कर पाएंगे। और दोस्तों यदि आप लेनोवो की उस टैबलेट को परचेज नहीं करते हैं अपने जियो सेंटर या अपने डिस्ट्रीब्यूटर से, तो दोस्तों आप जियो फोन नेक्स्ट को सेल नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों साथ के साथ मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूं टैब के बारे में। दोस्तों टैब आपको पंद्रह हजार से लेकर सोलह हजार के बीच में, यानी कि उसके साथ और भी चीजें आपको दी जाएंगी, यानी पूरा मैटर आपको पंद्रह से सोलह हजार में पड़ेगा। तो गाइस जान लेते हैं कि यहां पर आप दो प्रकार से आप जो है उस टैब को खरीद सकते हैं। एक तो कैश खरीद सकते हैं, दूसरा आप उसे किस्तों में खरीद सकते हैं। आपको शुरुआत में कुछ पैसा आपको तीन से साढ़े तीन हजार रुपए आपको यहाँ पर जमा करना होगा और साढ़े सात सौ रुपए की पर मंथ की किस्त आपकी इसकी बांध दी जाएगी। इसमें तो दोस्तों किसी भी रिटेलर को दिक्कत नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर जियो कंपनी ने जो है बहुत बड़ा जो है मसला सा खड़ा कर दिया है रिटेलर के साथ। यदि आपको जियो फोन नेक्स्ट सेल करना है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले लेनोवो की वो टैबलेट खरीदनी होगी जिसके माध्यम से आप इसको ऑर्डर कर पाओगे। दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जियो कंपनी ने ये सही किया है या गलत किया है। दोस्तों यदि आप सेल करना चाहते हैं जियो फोन नेक्स्ट, तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको परचेज करनी होगी लेनोवो की वो टैबलेट, तभी आप ऑर्डर कर पाएंगे, ऑर्डर कर पाएंगे तभी आप उसको सेल कर पाएंगे। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको क्या जानकारी दी है। दोस्तों यहाँ पर जियो फोन नेक्स्ट उन्हीं रिटेलरों के पास आ पाएगा जिनके पास लेनोवो की वो टैबलेट होगी। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। और यदि आप इस वीडियो को Facebook पेज पर देख रहे हैं तो आप हमें वहां पर भी लाइक और फॉलो करना ना भूलें। मैं लेता हूं इजाजत, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।